देखो, ऐसी बात नहीं है, भाई साहब मेरे से पूछते हैं प्रिया क्या, मैंने सारा अपना भाई साहब पे सोच दिया, भाई साहब आप जो मेरे लिए करोगे ना बहुत अच्छा करोगे।
आपका विचार है कि चुनाव लड़ने का?
मैंने कह दिया ना, हमारे सुप्रीमो हनुमान बेनीवाल है, आज तक सब लोगों की ज़िंदगियां बनाई है। आपको लगता है कि मेरी ज़िंदगी अंधकार में रखेगा? नहीं रखेगा ना। तो जो वो मेरे लिए करेंगे ना बहुत अच्छा करेंगे। देखो, खिलाड़ी हूँ मैं, पर राजनीतिक नेता भी तुम, आप उसको, आप, आप उसको झुकला नहीं सकते, आप उसको झुकला नहीं सकते।
थोड़ी देर थोड़ी थोड़ी देर के लिए मान ली
पार्टी की कार्यकर्ता होने के नाते, मामूली कार्यकर्ता होने के नाते, हमारा दावा 200 विधानसभा में।
जी दावा नहीं, जैसे मैं मान लो मैं थोड़ी देर पत्रकार नहीं, आप मान लीजिए थोड़ी देर राजनेता नहीं खिलाड़ी हो, तो आप आप मान लीजिए rlp अब की बार कितनी सीटें जीत जाएगी?
देखो, मैं ज़्यादा तो नहीं कहती, हम दया से bjp के खाते में, कांग्रेस के खाते में 50 छोड़ देंगे, 150 हम ले आएंगे।
आप देख रहे हो आपके मोबाइल की स्क्रीन पर यह शख्सियत राज्य नेत्री श्रीमती प्रिया सिंह जी मेघवाल साहब, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी राजस्थान। अ, सबसे पहले मेघवाल साहब आपका स्वागत है हमारे चैनल पर जुड़ने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
विधानसभा चुनाव 2023 में कैसे देखते हो?
हनुमान बेनीवाल जी को मुख्यमंत्री बनाएंगे और सत्ता, सत्ता संकल्प यात्रा हमने निकाली थी, वो पूर्णतः सक्सेसफुल हुई है और लोग भी चाहते हैं कि परिवर्तन हो।
आपने rlp आने का कैसे विचार रखा? ऐसा नहीं था कि इतनी बड़ी आपको तो कोई भी पार्टी ऑफर कर सकती थी।
ऑफर कर नहीं सकती थी, ऑफर आ चुके थे।
जी।
और मैं एक इंटरनेशनल खिलाड़ी हूँ और खिलाड़ी कभी अपना ज़मीर नहीं बेचता, खिलाड़ी हमेशा उसी के साथ रहता है और सच के साथ रहता है। और आपको तो पता है ये किसान की पार्टी है, किसान का बेटा है और हक अधिकारों के लिए लड़ता है। तो मेरे, मेरे अंदर ये था कि अगर मुझे राजनीति ज्वाइन करनी है तो मैं ऐसे इंसान की करूं जो किसानों के, दलितों के, शोषित वर्ग के लोगों के लिए इतना लड़ रहा है सरकार से।
उधर
सरकार ने क्या किया है? 70 साल से गुलामी की जंजीरों से जकड़े हुए गुलामी, एक, एक बार भाजपा, एक बार bjp, एक बार भाजपा, एक बार bjp, वादे करती हैं। वादे कभी किसी ने पूरे किए हैं? मेरे साथ भी तो वादा किया था कि आप हमारे समाज कल्याण विभाग की ब्रांड एम्बेसडर हो, क्यों रख दिया ये घोषणा में? जिस समाज से मैं आती हूँ, दलित समाज से, जिस क्षेत्र से आती हूँ मैं, जहाँ लिमिटेड 5 कलर है, मैं आपके पास भीख मांगने नहीं आई थी। आपने क्या वाहवाही लूटी? आपने एक, अ, खिलाड़ी का अपमान किया, एक महिला का अपमान किया, ऐसी महिला का अपमान किया जो दलित समाज से आती है और खुद, खुद के बलबूते पे पहचान बनाती है। मैं राजस्थान की पहली महिला बॉडी बिल्डर हूँ। इसके साथ पहली बॉडी बिल्डर, बॉडी बिल्डिंग में पहले कभी कोई इंटरनेशनल गोल्ड मेडल नहीं लाया, मैं लाई हूँ। आपने उसकी भावनाओं का, उसके आत्मसम्मान को रौंदा है और ये सरासर गलत है। इसके लिए आपको राजस्थान पूरा कभी माफ़ नहीं करेगा, कभी कोई खिलाड़ी माफ़ नहीं करेगा।
आप तो अशोक जी गहलोत के पास में गए थे, आपके अर्जुन राम जी मेघवाल पे आए थे, आपको कुछ दिया होगा?
किसी ने कुछ नहीं दिया। जब सरकार 1 रुपया देती है, 1 रुपया लिखती है, क्या उसने लिखा? माना बॉडी बिल्डिंग से गवर्नमेंट मान्यता प्राप्त नहीं है, पर जिस क्षेत्र से जो महिला आ रही है, एक महिलाओं के लिए मान्यवर मुख्यमंत्री जी ने बोला था कि मैं राजस्थान की महिलाओं को पर्दा प्रथा ख़त्म करना चाहता हूँ, जिससे महिलाएं आगे बढ़े। मैं पूछना चाहती हूँ, एक बेटी ने कब का कर दिया, आपने उसको क्यों अनदेखा किया?
अच्छा, आपके, आपको कुछ मिला नहीं थी
कुछ नहीं मिला।
सच में?
हाँ, आप आज की बुक उठाओ, जो R S I P S जो कंपटीशन एग्जाम देते हैं, उनमें बाकायदा बच्चों को लेसन पढ़ाया जाता है मेरे नाम का।
बिल्कुल, हम पढ़ के आए हैं।
आप पढ़ के आए हो ना, तो झूठा कौन है?
हाँ।
सरकार झूठी है या जो मैंने किया वो गलत है?
नहीं, ये तो अब पुरानी बात नहीं, आजकल की जनरेशन है वो भी जानते हैं। अशोक जी गहलोत के फेसबुक पे, अर्जुन राम जी मेघवाल के फेसबुक पे उनके भी लिखा है, प्रिया सिंह जी मेघवाल को ये दिया गया, वो ऐसे कुछ लिखा है उनको।
क्या दिया?
कुछ पैसे वगैरह लिए या फिर हमारे से मुलाकात हुई, शुभकामना वैसे लिखी है उनके।
कब लिखी है मेरे को बताओ?
जब, जब आप वहाँ से पुरस्कार लेके आए तो।
मुझे कुछ नहीं दिया। देता होता तो क्या मैं पागल हूँ जो मैं ऐसे बोलेगी? सरकार का रिकॉर्ड खंगाले।
जी
एक बेटी को सम्मान दिया है ना, तो सिर्फ हनुमान बेनीवाल ने दिया है। आज हनुमान बेनीवाल ऐसा इंसान है जो मुझे अपने बराबर और अपनी बेटी की तरह मानता है, अपनी बहन की तरह मानता है। आपने हर स्टेज पे देखा होगा।
जी।
और अगर ज़मीन बेचने वाली बात आती ना, तो मेरे लिए करोड़ों रुपए मिलते हैं, लोग ऑफर करते हैं। प्रिया ने ज़मीर नहीं बेचा।
आप राजस्थान भर की यात्रा करके आए, कैसा महसूस कैसा हुआ, कैसी यात्रा कैसे लगा आपको?
बहुत अच्छा लगा, बहुत सम्मान दिया है लोगों ने। और मैंने पहली बार नोटिस किया है कि एक ऐसे नेता को देखने के लिए जनता तरसती है।
आप मेरे गांव से भी गुजरे होंगे, बहुत से गांवों से गुजरते गुजरते आए, लेकिन मारवाड़ में कैसा लगा आपको?
अच्छा लगा, बहुत सम्मान देती है। और सम्मान के साथ साथ दुनिया सच में बदलाव चाहती है। और आपको पता है, आप मारवाड़ से आते हो या कहीं भी, आपको खुद को नहीं लगता कि हनुमान बेनीवाल जैसा नेता राजस्थान क्या पूरे भारत में नहीं है? मैंने ये पर्सनली फील किया है और फील करने के बाद मैं यही कहूँगी कि ऐसा नेता नहीं है।
लेकिन लोग कहते हैं हनुमान बेनीवाल की पार्टी जाटा की है, दलितों के लिए थोड़ी ठीक नहीं है। कांग्रेस पार्टी दलितों और मुसलमानों के लिए।
देखो, मैं आपको एक चीज़ बात बताऊं, कहने की बात है, मैं मेरे बारे में बोलती हूँ, मैं ब्लैक पहनूंगी तो मुझे ब्लैक दिखेगा, मैं वाइट पहनूंगी तो वाइट दिखेगा। जहाँ मंच शेयर करते हैं ना, आगे वाली पंक्ति में ना जाट नहीं बैठे होते, दलित बैठे होते हैं, मेघवाल, बावरी, मुस्लिम, जाट सभी बैठे होते हैं, नाइक। तो कहाँ से हो गई?
एक आप थोड़ा बुरा मत मानना, अभी एक दो चार दिन में आपकी पार्टी के साथ अपने दलितों की पार्टी है जो आज़ाद पार्टी से गठबंधन हुआ, मैं यहीं था, लेकिन ऐसे कहते जो एक हनुमान जी का एक वीडियो चल रहा है, कोई क्लिप है सोशल मीडिया पर, आज जमाना चल जाता है, कोई बना भी एडिक्ट, हमें उसका प्रमाणित नहीं करते, लेकिन कि वो जय भीम वाला था, वो हनुमान जी उसको इग्नोर करते हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, इग्नोर इग्नोर नहीं किया। उस टाइम उन्होंने वो पहन रखा था और जब संदेश देना था तब उन्होंने अच्छा संदेश दिया पहन के, पहन के खड़ा। तो मैं तो ऐसे मैं गले में डाल के सभी पार्टियों में घूम लूँगी, पर जब प्रमाण देना होता है ना तब आप पहनो, तब लोग आपको समझेंगे, तब तक आप नहीं समझेंगे। अब वो उनके एक वीडियो वायरल हो रही है जिसपे वो गुस्सा कर रहे हैं, लोग कहते हैं कि उस फलानी पार्टी का नाम दिया है। अरे जो दिख रहा है वो नहीं है। ये क्या होता है, ये जो सामने वाली पार्टी है ना, ये बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाती है, जब क्योंकि उनको ये पता है कि हम हमारा पत्ता साफ होने वाला है, हम राजस्थान से बाहर जाने वाले हैं और लोगों की नज़रिया बदलेगा। आपको पता है मैं जिस दिन पार्टी में आई मुझ पर कितने एलिगेशन लगे थे, लगे थे ना, और आज लोग bjp कांग्रेस छोड़ के इस पार्टी में आ रहे। क्यों आ रहे? क्या मैंने एलिगेशन से डरी हूँ? क्या मैंने पद छोड़ा है? क्या इस आदमी हनुमान बेनीवाल जी ने क्या मेरे साथ दुर्व्यवहार किया है? नहीं किया ना। फिर एक बहुत बड़ा संदेश जाता है हर खिलाड़ी के लिए, हर महिला के लिए। जिस bjp कांग्रेस ने मेरा चैप्टर बंद किया, मुझे जलील किया, मुझे अनदेखा करके अपने में बिजी हो गई, उस बेटी को हनुमान बेनीवाल ने बहुत सम्मान दिया है, बहुत रिस्पेक्ट के साथ अपनी पार्टी में, अपने परिवार में शामिल किया है। आने वाले दिनों में हनुमान बेनीवाल उस बेटी के लिए बहुत कुछ करेगा जो आदमी कोई सोच नहीं सकता।
आपकी विधानसभा लगती है श्री डूंगरगढ़, क्या विचार है आपकी बात?
देखो ऐसी बात नहीं है, भाई साहब मेरे से पूछते हैं प्रिया क्या, मैंने सारा अपना भाई साहब पे सोच दिया, भाई साहब आप जो मेरे लिए करोगे ना बहुत अच्छा करोगे।
आपका विचार है क्या चुनाव लड़ने का?
मैंने कह दिया ना, हमारे सुप्रीमो हनुमान बेनीवाल है, आज तक सब लोगों की ज़िंदगियां बनाई है। आपको लगता है कि मेरी ज़िंदगी अंधकार में रखेगा? नहीं रखेगा ना। तो जो वो मेरे लिए करेंगे ना बहुत अच्छा करेंगे।
आपने कहा आगे हमारे को भी चुनाव लड़ना है, ऐसा क्या? बस आपने कह दिया।
मैंने कुछ नहीं कहा, मैं भाई साहब से मैंने कह दिया भाई साहब आप जो करोगे मेरे लिए बहुत अच्छा करोगे।
सामने गिरधारी लाल जी, गिरधारी लाल जी है, कैसे देखते हो?
मैं देखूं तो जब, जब मेरा कोई ऐसा नज़रिया हो, भाई साहब मुझे कहाँ से लड़ाते हैं, कैसे लड़ाते हैं, या लड़ाते भी हैं नहीं भी लड़ाते, मेरे लिए क्या सोचा है, वो उनका निर्णय है। वो जो निर्णय लेंगे मैं दिल से एक्सेप्ट करूँगी।
आप तैयार हो?
उनके फैसले में मैं तैयार हूँ, वो जो फैसला ले।
हनुमान जी तो तैयार है। हनुमान जी ऐसे विचार करने प्रिया सिंह जी लड़ने चाहते हैं नहीं चाहते हैं, उनको भी कई बार हम्म, लेकिन कई बार पूछ ले आप चाहते आज देखेंगे तो कई बार देख लें तो फिर आप चाहते नहीं चाहते?
वो तो आपने पूछा होगा ना। नहीं देखो मैं आ, सारी बातों की एक बात, जब, जब मैंने सारा अपना ज़िंदगी का अच्छा बुरा उन पे छोड़ दिया है, टेंशन है भाई साहब की है, अच्छा है भाई साहब का है, बुरा है भाई साहब का, मैं कौन होती हूँ?
हम्म। चलो आपको विधानसभा कौन सी प्रिय कौन सी है? प्रिया सिंह को कौन सी विधानसभा प्रिय है?
देखो एक खिलाड़ी हूँ ना, तो विधानसभा घूमने का टाइम मिला है ना कुछ।
हम्म।
हाँ जहाँ जाती हूँ बहुत रिस्पेक्ट है। आज इतने लोग बाहर बैठे हैं, भाई साहब से मांग करते हैं हमें प्रिया जी दे दो,
जी।
तो वो उनका फैसला है कि वो कहाँ भेजें। मैं तो खिलाड़ियों की नज़र से देखूँ तो मेरे लिए पूरा रा-, 200 विधानसभा मेरी है और मैं तो 200 की 200 जीत लाऊँ, मेरा हाथ में हो तो।
हम्म। हम्म।
पर जैसा भाई साहब को उचित लगे वो वैसे ही तो करेंगे।
आपको लगता है rlp अब की बार कितनी विधानसभा जीत सकती है?
कितनी जीत सकती है?
हाँ, एक बार राजनीतिक से हटके खिलाड़ी होते हुए देखना है, rlp कितनी विधानसभा अब की बार जीतेगी, कितनी सीट जीतेगी?
देखो, खिलाड़ी हूँ मैं, पर राजनीतिक नेता भी तुम।
हम्म।
आप उसको, आप, आप उसको झुकला नहीं सकते, आप उसको झुकला नहीं सकते।
हम्म, थोड़ी देर, थोड़ी देर, थोड़ी देर के लिए मान ली
पार्टी की कार्यकर्ता होने के नाते, मामूली कार्यकर्ता होने के नाते हमारा दावा 200 विधानसभा में।
जी दावा नहीं, जैसे मैं मान लो मैं थोड़ी देर पत्रकार नहीं, आप मान लीजिए थोड़ी देर राजनेता नहीं खिलाड़ी हो, तो आप, आप मान लीजिए rlp अब की बार कितनी सीटें जीत जाएगी?
देखो, मैं ज़्यादा तो नहीं कहती, हम दया से bjp के खाते में, कांग्रेस के खाते में 50 छोड़ देंगे, 150 हम ले आएंगे।
पक्का?
हाँ, वादा तो अब क्या है, जनता जनार्दन है, लोगों के आंखों पे पट्टी बंधी हुई है, वो उतरेगी जब पता चलेगा ना।
पक्का वादा करते हैं?
और एक बात बताऊं, ये आप भी जानते हो, मैं भी जानती हूँ, पर्दे के पीछे कहने को अपने होते, पर्दे के पीछे जा जाके क्या करते किसी को पता नहीं। और यहाँ पे अच्छा करोगे तो अच्छा पाओगे, बुरा करोगे तो बुरा पाओगे। और आजकल दो तरफी दुनिया हो गई है, आप समझो, हम वो सोचती है हमारा इधर भी काम निकले इधर भी काम निकले। तो ये जनता जनार्दन है, जनता 101% परिवर्तन चाहती है और वो परिवर्तन उनको अच्छा संदेश है कि आपके हक और अधिकार मिले। महिला उत्पीड़न के मामले में राजस्थान नंबर 1 है। आज राजस्थान में आप देखो, जयपुर के बस स्टैंड पे लिखा आता है कि वो महिला उत्पीड़न के मामले में राजस्थान नंबर 1 है। तो ये एक राजस्थान की सभ्यता नहीं है, इसको ख-, ऐसे वो लिखना चाहिए कि महिला उत्पीड़न के मामले बढ़ते जा रहे हैं, हम निर्णय ले, हम इसको ख़त्म करने की वो वादा करते हैं, तो वो एक सत-, अच्छा संदेश है। ये अच्छा संदेश नहीं है कि महिला उत्पीड़न के मामले में राजस्थान नंबर 1 है। तो ये सब ख़त्म होगा। जैसे भाई साहब कहते हैं किसानों को हक मिलेगा, टोल फ्री होगा, तो जो वो वादे कर रहे हैं वो डेफिनेटली पूरे होंगे सबके।
कांग्रेस और bjp वाले सारे ब-, पहले भी यही कहते थे, आज से पहले जब 2014 हम लोग सुनते थे किसान पानी लाएंगे, किसान अगले वो करेंगे, लेकिन आपको नहीं लगता कि अब किसानों की ये बातें पानी की वगैरह नहीं, अब किसानों के लड़कों को नौकरियां हैं, खिलाड़ी बनाना है, ऐसा होना चाहिए?
आपने मेरा इंटरव्यू देखा होगा ना, मैं ये कहती हूँ एक पढ़ा लिखा इंसान आज स्विगी जोमेटो चलाता है, कहाँ है शिक्षा? पेपर लीक के मामले में होते हैं, ऐसी बात तो नहीं कि सरकार को पता नहीं है, सरकार को सब पता रहता है और उन्हीं इन्वॉल्व भी उन्हीं के लोग होते हैं, कोई और नहीं होता है। तो नव युवा जो स्टूडेंट है वो देश का भविष्य है, और जब ऐसी सरकार देश के भविष्य के साथ खेलेगी तो ये खिलवाड़ ज़्यादा दिन नहीं चलेगा। चाहे किसी का फ्यूचर हो, चाहे किसी की गृहस्थी हो, चाहे किसी का चरित्र हो, चाहे कुछ भी हो, सरकार ने सबके साथ खेला है और ये कभी बर्दाश्त भी नहीं होगा। और डेफिनेटली हनुमान बेनीवाल जी इसमें बहुत बड़ा परिवर्तन करेंगे, जो वादे किए हैं वो पूरे करेंगे।
आपकी सरकार आ गई अब की बार मान ले 2023 में, तो आपकी सरकार क्या करेगी? मतलब rlp, आपकी मतलब rlp सरकार।
जो वादे किए वो पूरे तो करेंगे। जितने वादे कर दिए वो बोलते हैं कि टोल मुक्त होगा, महिलाएं बारह बजे तक, बारह बजे सड़क पे चलेगी तो अपना घर समझ के चलेगी, बेरोजगार को रोजगार मिलेगा, पेपर लीक के मामले नहीं होंगे, किसानों को उनका हक मिलेगा, तो सारे वादे पूरे होंगे। और आप रिपोर्टर हो, मैं आपसे भी कहती हूँ, आप भी देखो कहीं ना कहीं कुछ चेंज तो चाहते हो कि भाई उस गद्दी पे इनको छोड़ के कोई तीसरा बैठे।
ऐसा कहते हैं अब बुरा मत हनुमान जी बेनीवाल की पार्टी में सभ्यता नहीं रही है, ऐसे विपक्ष के लोग कहते हैं।
विपक्ष के लोग जो सभ्यता वाले हैं उन्होंने क्या कर दिया? और सभ्यता क्या है? बंदा ट्रांसपेरेंट है, उसको फर्क नहीं पड़ता कि मेरे पाँच सौ वोट है, मैंने खुद ने नोटिस किया है, उसके लिए वो चीज़ गलत है तो वो गलत पहले इंसान है, चाहे वो रिक्शे वाला हो चाहे वो हो, गलत का साथ कभी नहीं देते हैं। बीज आज फॉर एग्जाम्पल रोड पे गलत हो रहा है और bjp कांग्रेस के नेता हंस के हाथ हिला के चले जाएंगे, उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? उनके वो पाँच सौ नोट टूट जाएंगे वोट।